Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार और यूट्यूबर Sohaib Chaudhary को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर Bharat और pakistan के रिश्तों पर बहुत ही जबरदस्त नॉलेज और गहरी पकड़ रखते हैं। और ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में और खासकर इंडिया की स्ट्रॉन्ग फॉरेन पॉलिसी पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
रिक्वेस्ट करूंगा कि आज pakistani दोस्त जो हमारे हैं, खासकर सिंध की हिंदू बरादरी के साथ यकजहती का इजहार करें, उनके साथ जाके सेलिब्रेट करें, मिठाइयाँ खाएं, जलेबियां खाएं। मैं आज भी सुबह उठ के मैंने, मुझे इस दफा मिठाइयाँ कहीं मिली थी तोहफे में, मैं आज सुबह भी उनको एंजॉय किया। तो प्लीज फॉर गॉड सेक, कहते हैं ना, जब छतरी को, अम्ब्रेला को और दिमाग को जब तक खोला ना जाए वो काम नहीं करता। तो कोशिश करें दिमाग को खोलें और खुशियां महसूस करें, अंदर अंदर आपकी खुशियां आएंगी, मैं गारंटी करता हूं इस चीज की।
ठीक है, बहुत सी वीडियोस हैं जो Sajid Tarar साहब ने हमें भेजी हैं, जिस तरीके से वहां पे तमाम मजहब के लोग मिलके दिवाली को सेलिब्रेट कर रहे हैं, वो सब वीडियोस आपको इसी वीडियो में, इसी प्रोग्राम में देखने को मिलेगी। सर, एक बड़ा सीरियस सा सवाल है आपसे, इंटरनेशनल अगर पॉलिटिक्स की बात करें, अचानक से बदलती नजर आ रही है। जब जंग स्टार्ट हुई इसराइल और हमास की, इंडिया ने मतलब फौरनली अपना जो सा स्टांस है वो रखा कि भाई हम इसराइल के साथ खड़े हैं, जो अटैक किया गया है हमास की तरफ से वो गलत है। आज भी क्या वो उसी स्टांस पे खड़े हैं? और सेकेंडली यूनाइटेड नेशंस में जो वोट दिया गया है इसराइल के अगेंस्ट, उस पे क्या कहना चाहेंगे? वो अगेंस्ट जो वोट दिया है, क्या वो जंग के अगेंस्ट दिया है या किसी एरिया पर कब्जा करने की वजह से दिया है? काइंडली उसकी डिटेल के बारे में बताइएगा।
तो साहब, ये जुमेरात वाले दिन यूनाइटेड नेशन में एक रेजोल्यूशन पेश किया गया था। मैं सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा कि ये जो सिचुएशन है मिडल ईस्ट की, उसमें थोड़ी तब्दीली किस तरह आई है, चीजें थोड़ी एक जगह से हटके दूसरी साइड पे। जब हमास ने अटैक किया था इसराइल के ऊपर, उस वक्त पूरी दुनिया का उस वक्त सेंटीमेंट थोड़ा डिफरेंट था, लोगों की हमदर्दियां इसराइल के साथ थी। लेकिन जूं जूं ही जिस तरह अल जजीरा ने और दूसरे आउटलेट्स ने जब दूसरी बम्बार्डमेंट की एक पूरी वो कवरेज की, सारी चीजें देखी, हॉस्पिटल्स और बच्चे और सारे, तो सारी दुनिया का जो था वो फीलिंग्स, उसमें आहिस्ता आहिस्ता तब्दीली आती गई। आज अगर देखा जाए तो इस वक्त इसराइल, ज्यादातर दुनिया जो they are sympathizers with Palestine. आज अमेरिका के अंदर भी, बरतानिया के अंदर, यूरोप के अंदर, हर शहर, बड़े शहर के अंदर बहुत बड़े बड़े जुलूस निकाले जा रहे हैं। लोगों की बिल्कुल ओपिनियन चेंज हो चुकी है। अब मैं इस रेजोल्यूशन के बारे में बात करना चाहूंगा। इस थर्सडे वाले दिन रेजोल्यूशन वहां पे पेश किया गया है। इसराइल की जो उनकी आ, उनकी सेटलमेंट्स हैं। इसराइली, मैं एग्जैक्ट वर्ड उसमें बताऊंगा, इजरायली सेटलमेंट्स की activities in occupied territories East Jerusalem, और बल्कि इससे भी ज्यादा जो ऑक्यूपाइड सीरियन टेरिटोरी है गोलान हाइट्स, यहां पे उन सेटलमेंट्स के अगेंस्ट जो है और वहां पे जो एक्टिविटीज हैं उनके खिलाफ रेजोल्यूशन जो पेश किया गया था, जिसमें आ, सिर्फ 145 कंट्रीज हैं जिन्होंने उसके फेवर में किया, जिसमें इंडिया भी इंक्लूड है। उसमें सिर्फ सात ममालिक हैं, Canada, America, Hungary, Marshall Islands और इस तरह के कुछ और ममालिक हैं, उन्होंने उसके खिलाफ रेजोल्यूशन दिया, वोट दिया, और उसमें अठारह
यानी कि इसराइल के हक में वोट दिया, सात कंट्रीज ने इसराइल के हक में वोट दिया।
हक में दिया। अठारह जो थे उन्होंने वो गैर हाजिर थे, उन्होंने इस्तेमाल ही नहीं है, ना ना नेगेटिव ना प्लस उन्होंने दिया। लेकिन भारत की भी जिस तरह देखा जाए तो उनकी यहाँ ये मैं जरूर बताऊंगा, मोदी साहब इसराइल भी गए हैं और मोदी साहब पैलेस्टाइन भी गए हैं। उन्होंने और वाहिद थे भारत के प्राइम मिनिस्टर जो वहां पे गए थे। और मैं समझता हूं कि उनकी बड़ी बैलेंस फॉरेन पॉलिसी है, वो बिल्कुल देखकर। और यहाँ ये बताना चाहूंगा कि मलेशिया के बाद सबसे ज्यादा इस्लामिक पॉपुलेशन जो मुस्लिम पॉपुलेशन they are in India, तो उसमें उनको उनके जज्बात का भी ख्याल रखना होता है, और उसके उस लिहाज से उन्होंने they always balance the relationship with India, with Israel and Palestine at the same time. लेकिन वो जंग का इस रेजोल्यूशन के अंदर उसके साथ कोई रिलेशनशिप नहीं था, सिर्फ और सिर्फ इजरायली सेटलमेंट्स और वहां पे जो एक्टिविटीज थी ईस्ट जेरूसलम और गोलान हाइट्स में। तो मेरे सम, मेरे ख्याल में India has made the best decision staying neutral और staying on a sides of Palestine. मैं समझता हूँ it was it was a good move.
Sir अगर वर्ल्ड पॉलिटिक्स की बात करें तो pakistan हो या यूएस हो, किसी भी कंट्री की अगर फेवर करता है तो देखते हैं कि वन साइडेड डिसीजन रहता है। मतलब pakistan यही कहेगा इसराइल गलत है, गलत है, हर लिहाज से गलत है, फलस्तीन के साथ हैं। यूएस ये कहेगा कि फलस्तीन हर लिहाज से गलत है, हम इसराइल के साथ हैं। लेकिन Bharat, इंडिया एक वाहिद ऐसा कंट्री है जिसे जहां पे जो गलत नजर आता है वो वहां पे उसी को मतलब गलत कहता है, चाहे इसराइल की फेवर करनी हो या फिर फलस्तीन के साथ खड़ा होना हो, वो खड़ा होता नजर आता है। क्या वजह है कि किसी के प्रेशर में नहीं आता? इतनी आजाद फॉरेन पॉलिसी कैसे पॉसिबल है?
तो सब उसकी सबसे बड़ी वजह तो ये है कि भारत इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंस मुराद है कि वो मुआशी तौर पर आजाद है, उनकी economy is the number fifth economy in the world. तो और दूसरा they have target, जिस तरह मोदी साहब ने अपनी कैंपेन में कहा था कि वो नंबर तीन पर लेके आने के बड़े सीरियस हैं उस, उस बारे में। तो जब वो तीसरे नंबर पर आने की पोजीशन रखते हैं, भारतीय डायस्पोरा दुनिया के हर बड़े मुल्क के अंदर स्ट्रांग है, उन्हें अपना फ्यूचर नजर आ रहा है, तो वो हर चीज को बैलेंस करते हैं। जिसकी सबसे बड़ी मिसाल है, रशिया से उन्होंने तेल लिया है, लेकिन साथ वो आ, आ, अमेरिका के साथ उनके रिलेशनशिप किस, कितने क्वाड हैं जिसके अंदर वो खुद हैं, साउथ चाइना सी के अंदर वो आ, ऑस्ट्रेलिया के साथ हैं, आकस है उसका नाम, और कई चीजें ऐसी हैं जो वो बिल्कुल उनके साथ दे आर अलाइंड। जिस तरीके से अभी टू प्लस टू आजकल हो रही है, अभी पिछले दो दिन हमारे टोनी ब्लिंकन थे और, और Lloyd Austin, they were in India और they were meeting about the defence के उनके जो कोऑपरेशन है वहां पे जो चीजें जहाज और शिपिंग जो वहां पे बिल्ड होगी उसके बारे में उनकी मीटिंग्स थी। सो, इसमें सबसे पहले इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी या न्यूट्रल फॉरेन पॉलिसी के लिए सबसे पहला एलिमेंट ये होता है कि आप इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो। तो जब तक आप इकोनॉमिकली स्ट्रांग नहीं होंगे तो इस तरह के डिसीजन नहीं लिए जा सकते। और दूसरा टीम होती है, नेशनलिज्म होता है और इसके कई एलिमेंट होते हैं। जब तक आपके पास अपने लोगों की, वोटर्स की हमायत हासिल ना हो तो आप खुल के बाहर आउट ऑफ क्रीज नहीं खेल सकते। इस वक्त मोदी साहब not only is popular within India, उनकी टीम स्ट्रांग है। डॉक्टर जयशंकर को देखें और उनकी दूसरी टीम, हर फील्ड में उनकी टीम देखें तो ही इज वेरी कॉन्फिडेंट। जहां भी जाते हैं वो क्रीज से बाहर निकल के खेलते हैं, इंडियन इकोनॉमी को सपोर्ट करते हैं, प्रमोट करते हैं, इंडियन डायस्पोरा की बात करते हैं और इस तरह के फैसले तभी लिए जा सकते हैं जब आप इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट हो और आपकी पॉपुलैरिटी और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लोगों के लोगों का आपके साथ हो। तो मैं समझता हूं इसके कई अवामिल हैं। pakistan के हवाले से जब बात की जाए, सबसे पहले तो आपको इंडिपेंडेंट, इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट होना होगा। आज आपको सऊदी अरेबिया और यूएई के पीछे छुपना पड़ता है, जो वो कहेंगे आपने उनके साथ चलना होता है। और इनडायरेक्टली अमेरिका और चाइना, क्योंकि आप आईएमएफ से पैसे लेते हैं, दूसरी साइड सी पैक है, आप उन पे भी डिपेंडेंट हैं। आपको इस वक्त चार पांच मुख्तलिफ डायरेक्शन से पूछ के बात करनी पड़ती है, चलना पड़ता है सैडली। लेकिन ये है कि देखें, उम्मीद रखनी चाहिए आने वाले अच्छे दिनों के लिए। हमारे आसिम मुनीर साहब, जनरल आसिम मुनीर साहब हैं, कई चीजें वो प्रोजेक्ट इकोनॉमी के लिए वो भी कंसर्न है और मेरी उम्मीद है कि वो ताकि वो one day Pakistan become economically independent और pakistan के मुफाद में फैसले किए जाएं।
ठीक है सर, इधर एक सवाल जरा सा टॉपिक से हट के मैं ये पूछूंगा कि pakistan की पब्लिक को जिस तरीके से बेवकूफ बनाया जा रहा है, मतलब हमें इमोशनल फूल बनाया जा रहा है, एक साइड पे नारे किसी और मतलब सेंटिमेंट्स को लेके लगाए जाते हैं, सपोर्ट गवर्नमेंट हमारी किसी और चीज को करती है, एक साइड पे हम कश्मीर की बात करते हैं, दूसरी साइड पे हम जाके कोई और स्टेटमेंट देते हैं। इसके ऊपर बात करूंगा, लेकिन पहले जो इंडिया और कनाडा का कंफ्लिक्ट चल रहा है, अभी लेटेस्ट जो डेवलपमेंट आई है उसके ऊपर फिर से इल्जाम लगाए गए हैं कनाडा की तरफ से, क्या कहना चाहेंगे कनाडा का केस कितना कमजोर या कितना मजबूत हुआ है इन दिनों में?
देखिए, उन जो कनाडा है वो उनकी सबसे पहली कोशिश थी कि अमेरिका और बरतानिया उनका साथ दे, लेकिन दोनों ने साथ नहीं दिया। यहाँ पे अगले दिन ये भी बात आई है, ये हो रही है कि शायद बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो पुश कर रही है Bharat को कि कनाडा के साथ रिलेशनशिप ठीक करें, लेकिन बल्कि टू प्लस टू के दौरान ही जब टोनी ब्लिंकन वहां थे। इस पे यहाँ बात प्रेस ने बताई है बात कि शायद इस इस टॉपिक के ऊपर भी बात हुई है, लेकिन भारत मुसलसल कनाडा से कह रहा था कि आप हमें शवाहिद दें, आप हमें प्रूफ दें, या ये सिर्फ सुनी सुनाई बातों से चीजें नहीं होती। लेकिन इस वक्त जो है वीजे देने शुरू कर दिए थे, क्योंकि कनाडा के अंदर भारतीय निजात बहुत ज्यादा लोग हैं जिनका Bharat में प्रॉपर्टी है, आना जाना है, इसके बगैर गुजारा नहीं है।
स्टूडेंट्स बहुत हैं।
तो उन्होंने वो शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता जो आइस है वो मेल्ट हो रही है, लेकिन इन हादसात की वजह से जो जस्टिन ट्रूडो हैं वो अपनी पॉपुलैरिटी लूज करते नजर आ रहे हैं। मुझे नहीं उम्मीद कि आने वाले दिनों में वो दोबारा इलेक्शन जीत सकेंगे। आ, मेरा ख्याल है उनके जाने के बाद एक नया दौर शुरू होगा और Bharat के साथ अच्छे रिलेशनशिप शुरू होगा।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Sajid Tarar साहब की बातें और उनके पॉजिटिव व्यूज आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपको इसे लेटेस्ट नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.